हेलो एवरीवन, नमस्कार। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे CurrentAffairs में जितने टॉपिक डेली बेसिस पर न्यूज़ में रहते हैं उनके बेसिक क्या है उनके बारे में अंडरस्टैंड करेंगे और उनका CurrentAffairs से क्या रिलेशन उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। इसके साथ UPSC प्रीवियस ईयर का डेली क्वेश्चन हम लोग सोल्व करेंगे। सबसे पहले आप देखेंगे इंडेक्स, हमने कुछ चीज़ें करी, आप इसमें सजेशन दे सकते हैं अगर आपको कुछ इंप्रूवमेंट करना है या कुछ नई चीज़ें ऐड करवानी है। जैसे आपको पता होगा यूरोपियन कंट्रीज़ ने भारत पर एक तरीके से एलिगेशन लगाया कि भारत में कुछ जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस जो है वहाँ पर भेजा गया है, तो इसको लेकर हम पढ़ेंगे जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को लेकर। सेकंड जो है बुद्धिस्ट टूरिस्ट सर्किट को लेकर काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में, क्योंकि रिसेंट में कुशीनगर एयरपोर्ट को जो है वो इनोग्रेट किया गया है प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा। थर्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स और फिफ्थ नंबर पर जो commission for air quality management है, दोनों के दोनों न्यूज़ में, क्योंकि लगातार स्टबल बर्निंग या एयर क्वालिटी को लेकर दिल्ली या आसपास के एरिया में ये दोनों के दोनों न्यूज़ है में है। इसके बाद फोर्थ नंबर पर जो पॉइंट है ओपेक कंट्रीज़। ओपेक कंट्रीज़ लगातार इसलिए न्यूज़ में क्योंकि ऑयल की प्राइसेस लगातार इंक्रीज़ हो रही है, जो पर डॉलर बैरल की जो प्राइस है वो इंक्रीज़ हो रही है। और भारत के जो मिनिस्टर हैं natural gas and oil minister, उन्होंने ये बोला था कि हमें ये कंट्रोल करना पड़ेगा, अदरवाइज़ ये इकोनॉमिक रिकवरी को जो है वो कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचाएगा। इसके बाद ये आज की एक इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट है, सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि फार्मर्स जो है परमानेंट रोड को ब्लॉक नहीं कर सकते। आपको राइट है, आप प्रोटेस्ट करिए अगर आप किसी चीज़ से सहमत नहीं है, बट इनडेफिनेट पीरियड के लिए आप रोड को ब्लॉक नहीं कर सकते। देखिए मैं इसमें कोशिश करूंगा कि CurrentAffairs को बेसिक के साथ कनेक्ट कर पाऊँ, ताकि क्वेश्चन तो हमेशा बेसिक पे ही होंगे, लेकिन उसको करंट से लिंक करने से बेसिक प्लस करंट दोनों हमारे अच्छे से तैयार होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे मेन एक क्वेश्चन जो हम डिस्कस करेंगे, इसका आंसर आप सब लोगों को करना है कि इसका आंसर क्या होगा आपके अकॉर्डिंग। क्वेश्चन नंबर वन है UPSC सिविल सर्विस 2021 में पूछा गया था, the governor of the Reserve Bank of India is appointed by the central government. तीन स्टेटमेंट दी गई है, तीन में से आपको बताना कि सही कौन सी है। यहाँ पर आप देखेंगे तीन स्टेटमेंट है। पहली स्टेटमेंट बोलती है गवर्नर को सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। सेकंड स्टेटमेंट बोलती है certain provision in the constitution of India, Bharat के संविधान में कुछ ऐसे प्रावधान हैं जिसके थ्रू सेंट्रल गवर्नमेंट आरबीआई को पब्लिक इंटरेस्ट में कुछ डायरेक्शन इश्यू कर सकती है। ठीक है, थर्ड स्टेटमेंट बोलती है the governor of the RBI draws his power from the RBI act, यानी गवर्नर को जो पावर मिलती है वो आरबीआई एक्ट से मिलती है। तो आपको सही आंसर का जवाब देना है, फर्स्ट सेकंड है, सेकंड थर्ड है, या वन थ्री है, या वन टू थ्री, यानी तीनों के तीनों इसमें सही है, वो आप नीचे कमेंट करेंगे।
तो सबसे पहले बात करते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को लेकर। रिसेंट में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस को लेकर, और क्योंकि भारत के अंदर राइस को परमिशन नहीं है कि चावल को लेकर, क्यों, क्योंकि एक ही क्रॉप्स को भारत के अंदर परमिशन दी गई है जेनेटिकली इंजीनियरिंग अप्राइजल कमेटी ने, दैट इज़ कॉटन, तो और किसी भी उसको अप्रूवल नहीं है। लेकिन इसको लेकर यूरोपियन कंट्री ने कहा कि सोर्स ऑफ ओरिजिन जो है वो भारत में ही इसका है, तो उसको लेकर मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने बोला कि इंक्वायरी इसको लेकर होगी। और इवन यहाँ तक आज की न्यूज़ हमने पढ़ी थी जब, तो उसमें देखा था कि महाराष्ट्र एक सोर्स हो सकता है ओरिजिन का। तो जेनेटिकली मॉडिफाइड बेसिकली क्या है? जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जो है वो उनको डिफाइन किया जा सकता है इस तरह के ऑर्गेनिज्म से, जिसमें जैसे प्लांट्स है, एनिमल है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जो कि जेनेटिकल मटेरियल के साथ अल्टर किए जाते हैं, ठीक है, और उनको इस तरीके से बदला जाता है, चेंज किया जाता है, जो नेचुरली नहीं हो सकते या नेचुरली रिकम्बिनेशन के थ्रू नहीं हो सकते। अब इस पूरे प्रोसेस को बोलते हैं मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी, जीन टेक्नोलॉजी और कभी-कभी रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी या जेनेटिक इंजीनियरिंग भी इसको बोला जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा इसमें जो है सिलेक्टेड इंडिविजुअल जीन्स को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है वन ऑर्गेनिज्म से दूसरे में, और ये बेसिकली नॉन रिलेटेड स्पीसीज़ के बीच में भी ये सारी चीज़ें हो सकती है। जेनेटिकली जो मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म होंगे, इनसे जो फूड प्रोड्यूस होगा उसको बोलेंगे जीएम फूड्स, ठीक है। इसी चीज़ को लेकर अब ये न्यूज़ में है, तो इसको इसलिए हमने ये टॉपिक डिस्कस किया ब्रीफ में। हालांकि TheHindu में भी डिस्कस किया था, बट यहाँ पर थोड़ा सा एक अलग पर्सपेक्टिव में हमने डिस्कस किया। इसके बाद बात करते हैं बुद्धिस्ट सर्किट को। मैं इसका हिस्टोरिकल थोड़ा सा भी करंट से बता दूं कि कुशीनगर एयरपोर्ट को इनॉग्रेट किया गया था। मेन थीम ये थी कि जितने भी बुद्धिस्ट प्लेसेस हैं इंडिया के अंदर उनको टूरिस्ट हब में कन्वर्ट किया जाए, उनको इंटरकनेक्ट किया जाए हाईवे से, एयरप्लेन से, या आप देखेंगे जितने भी सोर्सेज हैं, ताकि इंटरकनेक्ट हो और जो पिलग्रिम्स है, जो या बौद्ध यात्री है, वो भारत के इन स्थलों पर जाए और इंडिया में टूरिज्म जो है वो इम्प्रूवमेंट हो बुद्धिस्ट सर्किट के थ्रू, राइट। अगर आप देखेंगे इसको लेकर एक बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम थी 2014 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च की थी स्वदेश दर्शन स्कीम, और इसका मेन यही था कि थीम बेस्ड सर्किट के थ्रू या जैसे बुद्धिज़्म है या अलग-अलग रिलीजन, कल्चर, हेरिटेज के जो एक तरीके से हमारी कल्चरल हेरिटेज है उसके थ्रू टूरिज्म को सपोर्ट करना और बायलैटरल रिलेशन को भी ये मजबूत करता है। इसके अलावा ये भी मेंशन किया गया, मिनिस्ट्री ये समझती है कि भारत में 8 में से 7 बुद्धिस्ट साइट है, लेकिन टोटल जो बुद्धिस्ट पिलग्रिम्स हैं या श्रद्धालु आते हैं उनमें से केवल 1% ही भारत में आते हैं। तो अलग-अलग प्लेसेस जैसे कपिल वस्तु लुम्बिनी जो नेपाल में, उनको भी एक तरीके से इंक्लूड करती है मिनिस्ट्री, उनको भी नेपाल के साथ कोऑर्डिनेशन से हम काम करेंगे। इसके अलावा श्रावस्ती, सारनाथ, कुशीनगर, राजगीर, वैशाली, बोधगया या अलग-अलग स्थानों पर जो इम्पोर्टेंट बुद्धिस्ट प्लेसेस है उनको इंक्लूड करना, उनको प्रमोट करना और कल्चरल हेरिटेज को जो प्रमोट करना, ये मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के एक इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स के अंदर आता है। यह क्रॉस चेक करना कि मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर आएगा या मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के अंडर आएगा, क्योंकि मुझे लगता है कि मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के अंडर आना चाहिए, तो इसको एक बार क्रॉस चेक कर लेना। इसके बाद बात करेंगे एयर क्वालिटी इंडेक्स, ठीक है। एयर क्वालिटी इंडेक्स बेसिकली है क्या, 2014 में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में अभी भी है, क्योंकि 2021 में आज जब आप 21 अक्टूबर को बात करते हैं, 21 अक्टूबर को दिल्ली और उसके आसपास एरिया में स्टबल बर्निंग को लेकर या एग्रीकल्चर वेस्ट को लेकर काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। 2014 में लॉन्च किया गया था one number one colour one description, यानी एक सामान्य नागरिक भी समझ सके कि उसके आसपास के विसिनिटीज़ का मतलब होता है उसके आसपास के एरिया में किस तरह की एयर क्वालिटी है। एट पोल्यूटेंट के बेसिस पर ये ऑब्जर्व करता है, मेजरमेंट करता है, जिसमें पर्टिकुलेट मैटर, पर्टिकुलर मैटर टेन और पी एम टू पॉइंट फाइव, ठीक है। ये जो धूल के छोटे छोटे कण होते हैं, पी एम टू पॉइंट फाइव बहुत खतरनाक होता है क्योंकि बहुत ही बारीक कण होता है धूल का। इसके अलावा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, सल्फर डाइऑक्साइड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, ओजोन है, अमोनिया और लेड, ये इंपॉर्टेंट जो है वो इसमें एट पोल्यूटेंट हैं, ठीक है। अब इसको छः कैटेगरी के अंदर रखा जाता है कि गुड है, कि सेटिस्फिकेटरी है, मॉडरेट है, या पुअर, वेरी पुअर या सीवियर, किस तरह की कैटेगरी के अंदर जो है वो आएगा। इनके अलावा इसको डेवलप किया गया था सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा, कंसल्टेशन किया गया था आईआईटी कानपुर से, और medical and air quality professional को का एक एक्सपर्ट ग्रुप भी इसके अंदर इंक्लूड था, ठीक है। बहुत ही बेसिक बेसिक सी इन्फॉर्मेशन है। इसके बाद बात करेंगे ओपेक। आपको पता होगा लगातार फ्यूल प्राइस इंक्रीज हो रहे हैं और जो फ्यूल हम इंपोर्ट करते हैं पीछे से, या क्योंकि हमारी इंपोर्ट पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी है, लगभग 85% हम लोग क्रूड ऑयल को इंपोर्ट करते हैं। और अगर आप देखेंगे कई सारी ऐसी कंट्री है जो बहुत बड़े लेवल पर जो है वो ऑयल प्रोड्यूस करती है, उसी का एक ग्रुप है ओपेक। ओपेक क्या एक परमानेंट इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। जब यहाँ पर इंटर गवर्नमेंटल एक वर्ड यूज़ होता है, इसमें सरकार डायरेक्ट रूप से पार्टिसिपेट करती है। तेरह कंट्री जिसमें मेंबर है जो कोऑर्डिनेट करती है, basically organisation of petroleum export countries, यानी कितना तेल प्रोड्यूस करना है, कैसे उसको एक्सपोर्ट करना और क्या प्राइसिंग रखनी है, इसको लेकर डिसीजन लिए जाते हैं। इनका हेडक्वार्टर जो वीना के अंदर है, ऑस्ट्रिया में, और ये 1960 में बना था बगदाद के अंदर। ये एक इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। इसके अलावा इसमें तेरह कंट्रीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके नए आपको ये पता होना चाहिए कि तेरह कंट्री कौन सी है, क्योंकि 2020 में जी ट्वेंटी में डायरेक्ट सवाल पूछ लिया था कि कौन सी कंट्री है। हालांकि मेन जो कंट्री जनरली पूछता है UPSC, जनरली मैं बता रहा हूँ, जिसमें इंडिया डायरेक्ट और इनडायरेक्टली पार्टिसिपेट करता है उनके बारे में पूछता है। लेकिन क्योंकि मेजर ऑर्गेनाइजेशन बहुत ज़्यादा न्यूज़ में होते हैं तो हो सकता है कि पॉसिबिलिटी इनके मेंबर स्टेट के बारे में भी पूछे, जैसे Algeria, Angola, Equatorial Guinea, Gabon, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Republic of the Congo, Saudi Arabia, the de facto leader एक वर्ड मेंशन किया गया ब्रैकेट में, UAE and Venezuela, right. तो ये तेरह कंट्रीज है ओपेक के अंदर जो डिसीजन लेती है कितना ऑयल प्रोड्यूस करना, कितना एक्सपोर्ट करना और क्या प्राइसिंग रखनी है, ये सारी चीज़ों को लेकर, राइट। इसके बाद बात करें commission for air quality management. Delhi और उसके आसपास के एरिया में जब एयर पोल्यूशन या एयर क्वालिटी लो हो रही है तो उसको मैनेज करने के लिए एक इंपॉर्टेंट कमीशन लगातार न्यूज़ में है। वो कमीशन है commission for air quality management. ये बेसिकली क्या है, एनसीआर यानी नेशनल कैपिटल रीजन या दिल्ली के आसपास के एरिया को ऑब्जर्व करती है, ठीक है, और एक प्रोसेस सेट करती है डिसीजन सपोर्ट सिस्टम का, जिसके अंदर वेब होगा, ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम होगा, multi model based operational and planning decision support tool होने वाले हैं। इसमें बेसिकली स्टेटिक को कैप्चर किया जाता है कि कहाँ पर एमिशन हो रहा है, क्या सोर्सेज के थ्रू एमिशन हो रहा है। इसके अलावा अगर आप commission for air quality management C A Q M के बारे में पढ़ेंगे तो एयर क्वालिटी मैनेज ये commission for air quality management जो है फॉर्म किया गया था अक्टूबर 2020 में एज ए ऑर्डिनेंस। ऑर्डिनेंस का मतलब होता है अध्यादेश के रूप में। इसका नाम था commission for air quality management in national capital region and adjoining areas, यानी एनसीआर उसके आसपास का एरिया, ऑर्डिनेंस 2020, ठीक है। कंपोजिशन में देखेंगे तो इसको चेयर करते हैं गवर्नमेंट में सेक्रेटरी या चीफ सेक्रेटरी रैंक के ऑफिसर, और इसके अंदर ये परमानेंट बॉडी है, बीस मेंबर हो सकते हैं। ये स्टेचुरी अथॉरिटी का इसको दर्जा दिया गया। देखिए कई सारी बॉडीज होती है, जैसे स्टेचुरी है, कॉन्स्टिट्यूशनल है, तो ये स्टेचुरी यानी एक, एक लीगल बॉडी का इसको दर्जा दिया गया है। और इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट इसको पावर दी गई है कि ये सेंट्रल और स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जो दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, यूपी और राजस्थान, उसको भी सुपरसीड कर सकती है, यानी उनके डिसीजन को भी, आ, उनके डिसीजन के ऊपर डिसीजन ले सकती है। इसकी पावर है कि इन स्टेट गवर्नमेंट को पोल्यूशन को लेकर ये डायरेक्शन दे सकती है और इसको एक्सक्लूसिव राइट होंगे एनसीआर रीजन के अंदर, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और दिल्ली के अंदर भी, राइट। इसके अलावा ये कोऑर्डिनेशन करती है सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के साथ, इसरो के साथ और इन रिस्पेक्टिव स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलकर ये कोऑर्डिनेशन करती है। ये एक तरीके से पेनलाइज भी कर सकती है अगर कोई इनके ऑर्डर को फॉलो नहीं करता या रिस्ट्रिक्टेड एरिया के अंदर कोई इंडस्ट्रियल यूनिट सेटअप कर लेता तो एक करोड़ रुपए से लेकर पाँच साल तक की सज़ा का ये एक तरीके से डिसीजन ले सकते हैं, पेनल्टी भी लगा सकते हैं। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट की एक बहुत इंपॉर्टेंट एक डायरेक्शन बोल सकते हैं, प्रिंसिपल बोल सकते हैं, और कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स के अंदर भी ये चीज़ें मेंशन की गई है। देखिए भारत का संविधान जो है वो एक आपको प्रोटेस्ट करने का यानी विरोध करने का अधिकार देता है। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में सुप्रीम कोर्ट ने बोला फार्मर जो दिल्ली और उसके आसपास के एरिया में थ्री सेंट्रल फॉर्म लॉज के अगेंस्ट जो है वो विरोध कर रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं कि उनको रिपील किया जाना चाहिए, रिकॉल किया जाना चाहिए।
तो इसी कॉन्टेक्स्ट में जो विरोध प्रदर्शन काफ़ी लंबे समय से चल रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि आपको प्रोटेस्ट करने का अधिकार है। जो किसान और किसान यूनियन है उनको बोला है कि आपको विरोध करने का अधिकार है, लेकिन आप रोड्स को इनडेफिनेट पीरियड तक, यानी एक लंबे पीरियड तक जिसका कोई अंत ना हो, उस तक आप उसको ब्लॉक नहीं कर सकते। इसके पीछे दो रीजन है। पहला, एक तरफ जहां राइट टू प्रोटेस्ट है, दूसरा जो कॉमन मैन है राइट टू मूवमेंट भी एक फंडामेंटल राइट की तरह देखा जाता है कि अगर आपको एक विरोध करने का अधिकार है तो आपको दूसरे लोगों को भी राइट टू मूवमेंट है या पब्लिक प्लेसेस का यूज़ करने का राइट है, तो आप उसको ब्लॉक नहीं कर सकते और बैलेंस एस्टेब्लिशमेंट जो वो करना पड़ेगा। इसको लेकर तीन सप्ताह दिए गए फार्मर यूनियन को कि अपना रिस्पॉन्स एज ए पिटिशन वो फाइल करेंगे, कैसे एक तरीके से प्रोटेस्टर्स को रोड्स पर हटाएं ना हटाएं, वो उन सब चीज़ों को लेकर। इसको लेकर नोएडा की एक रेजिडेंट है, उन्होंने एक ही एक तरीके से पिटिशन फाइल करी सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि जहाँ पर ब्लॉकेड की वजह से उनको काफ़ी प्रॉब्लम होती है, रूट जो है वो एक तरीके से डाइवर्जन के थ्रू उनको दिल्ली के अंदर जाना पड़ता है नोएडा से। इसको लेकर इमीडिएटली इनको हटाया जाना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने दो इंपॉर्टेंट बातें बोली। देखिए, अल्टीमेटली हमें सॉल्यूशन के बारे में पता करना पड़ेगा, ठीक है। हम आपके प्रोटेस्ट के राइट को चैलेंज नहीं कर रहे हैं, वो आपका राइट है, बट आप इनडेफिनेट पीरियड के लिए रोड को ब्लॉक नहीं कर सकते, ये बोला है। दूसरा बोला है कि एक सॉल्यूशन होना चाहिए, चाहे जुडिशियल फॉर्म में हो, एजिटेशन में हो या पार्लियामेंट्री डिबेट में। यानी एक सॉल्यूशन कैसे होगा, तीन ही तरीके हैं, या तो आप जुडिशियल फॉर्म से कर लीजिए, एजिटेशन से कर लीजिए या पार्लियामेंट्री डिबेट से कर लीजिए, ठीक है। इनके अलावा आपको ये बोला गया कि आ, फिर भी आपको ब्लॉक करने का राइट नहीं है, और जब एक कानून जिसको आपने लीगल चैलेंज किया है कोर्ट के अंदर, उसकी लीगलिटी को लेकर सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग चल रही है, तब प्रदर्शन किसके खिलाफ, ये भी एक इम्पोर्टेंट पहले भी बोला था कि आपका प्रोटेस्ट किसके अगेंस्ट है, ये एक बड़ा सवाल है। ये सीरीज़ अगर आपको अच्छी लगी तो डेफिनेटली हम कंटिन्यू करेंगे, अगर आपको अच्छी नहीं लगी तब भी आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, सजेशन दे सकते हैं करेक्शन को लेकर और इम्प्रूवमेंट को लेकर भी सजेशन दे सकते हैं। थैंक यू ऑल, जय हिंद।